Welcome to MotoReviews. आज हम बात करने वाले ऑल न्यू अपकमिंग 2021 Yamaha MT-25 की लॉन्चिंग डिटेल। इंडिया में Yamaha MT सीरीज के बाइक काफ़ी फेमस है। अभी तक इंडियन मार्केट में Yamaha MT-15 and Yamaha MT-09 को ही इंडियन मार्केट में लॉन्च करा गया। Yamaha MT-15 के सक्सेस के बाद आपको Yamaha MT सीरीज के ऑल न्यू बाइक्स बहुत ही जल्द देखने को मिलेंगे इंडियन मार्केट में। Yamaha MT-25 and Yamaha MT-03 इन दोनों में से कौन सा बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च करा जाएगा? इंडियन मार्केट में 250 सीसी इंजन की ज़्यादा डिमांड है। Yamaha MT-25 की काफ़ी डिमांड है एशियन मार्केट में, जैसे मलेशिया, इंडोनेशिया एंड वियतनाम में, क्योंकि इस बाइक का प्राइस काफ़ी कम है as compare to Yamaha MT-03 के कंपैरिजन में। Yamaha MT-03 की ज़्यादा डिमांड है यूरोपियन मार्केट में। Yamaha MT-25 में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं, फीचर्स क्या कुछ इस बाइक के साथ ऑफर किए जाएंगे, प्राइस कितना रहने वाला है एंड इस बाइक का इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। अगर इस बाइक की हम स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे, इंजन में इसमें आपको 249 सीसी का fuel injected liquid cool engine मिल जाता है। पावर इस बाइक की आपको 35.1 एचपी की पावर जनरेट करेगा ये बाइक। टॉर्क इसमें आपको 22.6 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क मिलता है। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिल जाएंगे। सीट हाइट इस बाइक की 780 mm की है। अगर आपकी हाइट 5 फुट 3 इंच है, आपको इस बाइक को राइड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल वेट की बात करेंगे, 165 केजी का वेट देखने को मिलता है इस बाइक में। फ्यूल टैंक इसमें आपको 14 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। डिस्क का साइज फ्रंट में इसमें आपको 298 mm हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क देखने को मिलता है। रेयर डिस्क का साइज 220 mm हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क मिल जाएगा। सस्पेंशन में फ्रंट में इसमें आपको अपसाइड डाउन फोर्क सस्पेंशन मिलते हैं। रेयर सस्पेंशन में मोनोशॉक मिल जाएगा। अगर इस बाइक के हम टायर साइज की बात करेंगे, फ्रंट में इसमें आपको 110/70/17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। रेयर टायर में इसमें आपको 140/70/17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। Yamaha MT-25 में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाएंगे? इस बाइक में आपको फुली एलईडी डीआरएल हेडलाइट मिल जाती है विद प्रोजेक्टर हेडलैम्प एंड इसमें आपको एलसीडी डिजिटल मीटर कंसोल भी मिलता है। इंजन कूलिंग टेक्नोलॉजी इसमें आपको लिक्विड कूल मिलेगी एंड इसमें आपको ट्विन सिलेंडर भी मिल जाएगा। ड्यूल चैनल एबीएस भी इस बाइक के साथ ऑफर किए जाते हैं एंड इसमें आपको स्लिपर एंड असिस्ट क्लच भी मिल जाएगा। इस बाइक में आपको एलईडी इंडिकेटर्स भी मिलते हैं। कैसी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलती है इस बाइक की ऑन रोड? टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 170 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मिल जाएगी। एवरेज इस बाइक की सिटी में ये बाइक आपको 30 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। हाईवे पे ये बाइक आपको 35 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। Yamaha MT-25 में आपको मोस्ट एडवांस इंजन देखने को मिलता है 250 सीसी का एंड इसमें आपको फुली लोडेड फीचर्स भी मिल जाएंगे। इस बाइक में आपको ट्विन सिलेंडर भी मिलता है एंड इसमें आपको एफिशिएंट ब्रेकिंग सिस्टम भी मिल जाएगा। इस बाइक में आपको अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन भी मिलता है एंड इसमें आपको स्प्लिट सीट भी मिल जाएगी। इस बाइक में आपको बेटर माइलेज भी मिलती है। एज सच इस बाइक में आपको कोई भी वाइब्रेशंस नहीं फील होंगे एंड इसमें आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी मिल जाएगा। Yamaha MT-25 में आपको कितने कलर्स ऑफर किए जाएंगे?
फर्स्ट कलर इसमें आपको डार्क ग्रे कलर देखने को मिलता है। सेकंड कलर इसमें आपको ब्लू कलर देखने को मिल जाएगा। थर्ड कलर इसमें आपको मैट ब्लैक कलर भी मिलता है। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल प्राइस की बात करेंगे, इंडोनेशिया में इस बाइक को लॉन्च कर दिया गया है तो अगर हम इंडोनेशियन करेंसी को इंडियन करेंसी के साथ कन्वर्ट करेंगे तो इस बाइक का price two lakh eighty eight thousand ex showroom है। बट ये बाइक मेड इन इंडिया रहेगा तो इस बाइक का प्राइस आपको इंडिया में two lakh twenty thousand ex showroom देखने को मिलेगा। अगर इस बाइक के हम लॉन्च की बात करेंगे, Yamaha MT-25 का लॉन्च आपको इसी साल में देखने को मिलता है 2021 में। सितंबर 2021 को इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा। तो इस बाइक का कंपटीशन आपको KTM Duke 250 and BMW G310R के साथ देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन होता है मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।